नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज सीरीज नंबर है सिक्स। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA Model Paper session 2020-21 यानी कि सोशोलॉजी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। आज के इस वीडियो में जो भी B.A में समाजशास्त्र सब्जेक्ट होता है उससे रिलेटेड जो भी समाजशास्त्र से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो कि टॉप लेवल के क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, जिससे आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिल मिल सके इस वीडियो से, ठीक है। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आप सभी को मालूम है कि कोविड की वजह से बहुत सारे चेंजेस आए हैं, ऑनलाइन एग्जाम, ऑफलाइन एग्जाम और क्वेश्चन के मॉडल भी चेंज हुए हैं। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि आप सभी की जो एग्ज़ाम है वो ज़्यादातर ऑनलाइन होने के चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। और जो क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाएंगे एग्जाम में, चाहे फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर हो, थर्ड ईयर हो, B.A में, लगभग क्वेश्चन के जो आने के चांस है वो मॉडल जो रहेगा आप लोगों का ऑब्जेक्टिव यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें आप लोगों के क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन रहेंगे, एक सेलेक्ट करना होगा। ऐसे क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांस है इस बार एग्जाम में। फिलहाल अभी फाइनल डिक्लेरेशन यानी कि कोई इसकी लिस्ट नहीं आई, जैसे भी आएगी हम आप तक प्रोवाइड कर देंगे। लेकिन ये रही आपकी अपनी इस सीरीज जो कि मैं आप लोग को बता देता हूँ, ये B.A और B.Sc B.Com के जितने भी छात्र हैं उनके लिए मैंने वेबसाइट बनाई है आप सभी के लिए। यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो विजिट करिए, वहाँ से अपनी आप ऑनलाइन पढ़ाई भी कर सकते हैं, ठीक है। फेसबुक पेज पे हमें फॉलो कर सकते हैं, इसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में जो पहला क्वेश्चन है समाजशास्त्र का यानी सोशोलॉजी का, वो है संस्कार विधि पुस्तक के लेखक कौन है। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे दुर्खीम, वेबर, राजबली पांडे, दयानंद सरस्वती। जो भी इस सब्जेक्ट के छात्र हैं या फिर जो भी इस कोर्स के छात्र हैं, पिछले कई सालों से लगातार मैं इसकी प्रिपरेशन कर रहा हूँ, करा रहा हूँ आप सभी को, तो उसमें काफ़ी छात्रों का हेल्प मिली है और उन्होंने अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं। तो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ आप सभी के साथ कि जो एग्जाम में लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं वही मैं आप तक बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ध्यान से एक एक क्वेश्चन समझिएगा और वीडियो को पूरी तरह बने रहिएगा, ठीक है। ऑप्शन मिल जाएंगे दुर्खीम, वेबर, राजबली पांडे, दयानंद सरस्वती। तो संस्कार विधि पुस्तक के लेखक हैं वो दयानंद सरस्वती जी हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती। क्वेश्चन एग्जाम में आपका रैंडमली क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आप लोगों को ये नहीं बताया जाएगा कि ये क्वेश्चन यहाँ से लिया गया या क्वेश्चन यहाँ पर लिया गया, तो सभी क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्यारंभ से लेकर विद्यारंभ से लेकर समावर्तन तक के संस्कार को क्या कहा जाता है? उपनयन, बाल्यावस्था, शैक्षिक जीवन, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान से समझिएगा एक एक क्वेश्चन, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विद्यारंभ से लेकर समावर्तन तक के संस्कार को कहा जाता है शैक्षिक जीवन, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पुरुषार्थ का अंतिम लक्ष्य क्या है? नंबर एक है काम, मोक्ष, धर्म, अर्थ। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा पुरुषार्थ का जो अंतिम लक्ष्य है वो है मोक्ष, इसलिए राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। मैं थोड़ा थोड़ा जल्दी मैं क्वेश्चन आपको आंसर दोनों जल्दी बताऊंगा क्योंकि I hope मुझे मालूम कि आप सभी को ज़्यादा टाइम नहीं होगा। ओके, तो आप लोग थोड़ा शॉर्ट में समझिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग भी बोर ना हो, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप लोग को समझना भी ज़रूरी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मोक्ष मानव जीवन का परम लक्ष्य है जिसका कथन है वेबर राधाकृष्णन, सी नंबर है कपटिया, डी नंबर दुर्खीम। यानी क्या क्वेश्चन कह रहा है कि मोक्ष मानव जीवन का परम लक्ष्य ये किसने कहा था, एक कथन किसका है? तो ऑप्शन आप लोगों को मिल ही गए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कपटिया। जो छात्र थोड़ा सीरीज या बुक में इसके बारे में पढ़े हुए हैं, इस लेसन के बारे में, तो उनको तुरंत समझ में आ जाएगा। जो नहीं पढ़े उनको थोड़ी प्रॉब्लम होगी, लेकिन आप लोग समझेंगे तो आपके भी समझ में आ जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि एक पुरुषार्थ के रूप में अर्थ से संबंधित क्रियाओं में किस तत्व का होना आवश्यक माना गया है? ऑप्शन आपको मिलेंगे क्षमा भाव, ज्ञान का संचय, आचरण की शुद्धता और ऑप्शन लास्ट है सामूहिकता। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, एक पुरुषार्थ के रूप में अर्थ से संबंधित क्रियाओं में किस तत्व का होना आवश्यक माना गया, वो है आचरण की शुद्धता। राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि धर्म, अर्थ तथा काम की समन्वित व्यवस्था का नाम है। दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को कम लिख गया है, लेकिन यहाँ पर काम होना चाहिए था, ठीक है। थोड़ा टाइप करने में मिस हो गया, उसे आप इग्नोर कर लीजिएगा और जो मैं बता रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन मिल जाएगा आप लोगों को गृहस्थ धर्म और बी नंबर हो जाएगा ऋणत्रय और सी नंबर है पुरुषार्थ और डी नंबर है त्रिवर्ग। तो धर्म, अर्थ तथा काम की समन्वित व्यवस्था का नाम है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा त्रिवर्ग, इसलिए राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि चारों पुरुषार्थों में सामाजिक दृष्टि से कौन सबसे महत्वपूर्ण है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है, तो ध्यान से समझिएगा। ऑप्शन है कि अर्थ, कर्म, मोक्ष, धर्म। तो चारों पुरुषार्थों में सामाजिक दृष्टि से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है मोक्ष, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि परंपरागत भारतीय समाज में अर्थ के पुरुषार्थ की अनुभूति किस आश्रम में दी गई? ऑप्शन है गृहस्थ, बी नंबर ब्रह्मचर्य, सी नंबर है वानप्रस्थ और डी नंबर संन्यास। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ए नंबर, यानी कि गृहस्थ, ठीक है, गृहस्थ। अगला क्वेश्चन है अर्थ के उपार्जन संग्रह और व्यय को भारतीय संस्कृति ने मनुष्य के किस पुरुषार्थ में स्थान दिया है? क्वेश्चन समझिएगा फिर से। अर्थ के उपार्जन, संग्रह और व्यय को भारतीय संस्कृति, यहाँ पर क्रा नहीं लिखा, ठीक है, तो आप लोग ये वाला तो समझ लीजिएगा सांस्कृतिक, ठीक है, ने मनुष्य को किस पुरुषार्थ में स्थान दिया? तो ऑप्शन प्रथम, द्वितीय और तृतीय, चतुर्थ मिल जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा द्वितीय, बी नंबर। ओके, अगला क्वेश्चन है कि तीनों प्रकार के दुखों को आत्यंतिक आत्यंतिक निवृत्ति की सबसे प्रमुख पुरुषार्थ है। आपसे मिल जाएगा रामायण, सांख्य दर्शन, महाभारत, मनुस्मृति। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा सांख्य दर्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि हिंदू संस्कार पुस्तक के लेखक हैं। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान समझिएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम, तो जो छात्रों को मालूम उस कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हिंदू संस्कार पुस्तक के लेखक राजबली पांडे जी हैं। राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जिस संस्कार को पूर्ण करने के साथ ब्रह्मचर्य आश्रम समाप्त हो सकता है वो है गोदान संस्कार, और ऑप्शन दो है विवाह संस्कार, समावर्तन संस्कार, उपनयन संस्कार। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा समावर्तन संस्कार, यानी कि सी नंबर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो आप लोग नोट डाउन भी कर सकते हैं और अपने माइंड में सेट भी कर सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि हारित धर्म सूत्र के अनुसार संस्कारों को कितने भागों में विभाजित किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो विभाजित किया गया है उनकी जो संख्या है वो है दो, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ए नंबर। ओके, अगला क्वेश्चन है कि संस्कार वह है जिसके हा सॉरी संस्कार वह है जिसके करने से कोई पदार्थ उपयोगी बन जाता है, किसका कथन है? किसी ने कहा है कि संस्कार वह है जिसके करने से कोई पदार्थ उपयोगी बन जाता है, वो किसने कहा है? जैमिनी, धर्मशास्त्र, मनुस्मृति, महाभारत, यानी कि किसमें से कहा गया है, किसका कथन है, ठीक है। तो ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं, राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का जैमिनी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। लिखा है कि निम्न में से कौन हिंदू संस्कार की अभिव्यक्ति नहीं है? जात कर्म संस्कार, समावर्तन, उत्थापन उत्थापन संस्कार और डी नंबर है कर्णवेध संस्कार। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, उत्थापन संस्कार। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन हिंदू संस्कारों का एक प्रमुख उद्देश्य है? ऑप्शन मिल जाएंगे पंच चरणों को पूरा करना, व्यक्ति का सामाजिक धार्मिक परिष्कार करना, शत्रुओं से व्यक्ति की रक्षा करना। अगला ऑप्शन है कि व्यक्ति को मोक्ष प्रदान करने में सहायता देना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि निम्न में से हिंदू संस्कार का जो प्रमुख उद्देश्य है वो है बी नंबर, यानी कि व्यक्ति का सामाजिक धार्मिक परिष्कार करना। ठीक है, बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि गौतम धर्मसूत्रों में संस्कारों की संख्या क्या है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे पचास, चालीस, पैंतालीस, सोलह। तो फिलहाल क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गौतम धर्मसूत्रों में संस्कारों की संख्या चालीस है, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं कि जिस संस्कार के पश्चात व्यक्ति का लौकिक जीवन समाप्त हो जाता है उसे कहा जाता है पुंसवन संस्कार, अंत्येष्टि संस्कार, और सी नंबर है निष्क्रमण संस्कार, और डी नंबर है केशांत संस्कार। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, अंत्येष्टि संस्कार। ठीक है, बी नंबर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है
तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजबली पांडे की पुस्तक का नाम है या राजबली पांडे की पुस्तक का क्या नाम है, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। अभी क्वेश्चन ये ऊपर आया था, रिपीट हुआ है दोबारा, लेकिन ये क्वेश्चन ऊपर सही से पूछा गया था, यानी कि एक सीक्वेंस वाइज में यहाँ पर क्वेश्चन को उल्टा किया गया है, तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। क्वेश्चन ऐसा भी हो सकता है कि हिंदू संस्कार पुस्तक के लेखक कौन है, या क्वेश्चन ऐसा भी हो सकता है कि राजबली पांडे पुस्तक का क्या नाम है, राजबली पांडे की पुस्तक का क्या नाम है। ठीक है, तो फिलहाल क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम है कि बी नंबर हो जाएगा हिंदू संस्कार। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वह संस्कार जिसे पूर्ण करने के बाद व्यक्ति द्विज हो जाता है कहा जाता है। ऑप्शन मिल जाएगा चूड़ाकरण संस्कार, उपनयन संस्कार, नामकरण संस्कार, जात कर्म संस्कार। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर, उपनयन संस्कार। ठीक है, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए थे जो कि आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल थे। अगर आप इसी तरह के और भी क्वेश्चन चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा, मैं नेक्स्ट सीरीज में और भी क्वेश्चन ऐड कर दूंगा। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन इतने ऐड किए जिससे आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाए और आप लोग बोर भी बोरिंग भी ना फील हो, इसलिए मैंने इतने क्वेश्चन रखे थे। फिलहाल आपको किसी भी सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर चाहिए तो कमेंट करके बचाइए बताइएगा, जल्द से जल्द मैं उस पर पूरी तैयारी करके आप तक प्रोवाइड करूंगा। फिलहाल मैं सभी मॉडल क्वेश्चन पेपर आप तक प्रोवाइड करूंगा, लेकिन थोड़ा आपको को वेट करना होगा। और जो स्टूडेंट चैनल पर पहली बार तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको डेली मॉर्निंग और इवनिंग में क्लासेस आप लोगों को मिलने वाली है मॉडल क्वेश्चन पेपर की। ठीक है, बस मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।